दोस्तों, स्वागत है आप सभी का exams with MS YouTube channel पर। और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण रासायनिक यौगिकों के कुछ प्रचलित नाम। दोस्तों, ये रासायनिक यौगिक इन नामों से जाने जाते हैं और विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इन्हीं नामों से इन पर प्रश्न आते हैं। दोस्तों, अगर आप क्लास टेंथ में हैं, ट्वेल्थ में हैं और आप Chemistry सब्जेक्ट पढ़ते हैं या आप किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपको ये केमिकल्स के जो प्रचलित नाम हैं, जो सामान्य नाम हैं, इनको आपको आना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम कुछ इसी प्रकार के रासायनिक यौगिकों के कुछ, कुछ प्रचलित नाम देखेंगे दोस्तों। तो सबसे पहला कंपाउंड जो है हमारा वो है फ्लोर स्पार। फ्लोर स्पार कहते हैं हम कैल्शियम फ्लोराइड को, सी ए एफ टू को फ्लोर स्पार कहा जाता है। अब आता है हमारे पास कैल्शियम ऑक्साइड, कलई चूना या कली चूना जिसको कहते हैं हम, इसको हम क्विक लाइम भी बोलते हैं, इसको क्विक लाइम भी कहा जाता है दोस्तों। अब आता है हमारे पास एल्यूमिनियम का एक अयस्क जिसको हम कहते हैं क्रायोलाइट। N A three A L F six को क्रायोलाइट कहा जाता है। N A three A L F six इसका जो नाम है वो है क्रायोलाइट। यह एक एल्यूमिनियम का अयस्क होता है। अब आता है हमारा साधारण नमक जो कि है हमारा N A C L. N A C L sodium chloride इसका रासायनिक नाम है और इसको सामान्यतः रॉक साल्ट के नाम से जाना जाता है, रॉक साल्ट। अब आता है हमारा नेक्स्ट कंपाउंड जो कि है हमारा मर्क्यूरस क्लोराइड। तो मर्क्यूरस क्लोराइड का जो सूत्र होता है वो होता है H G two C L two और इसको हम कहते हैं कैलोमल। H G two C L two को कैलोमल कहा जाता है। अब आता है हमारे पास नेक्स्ट कंपाउंड जो कि है N A two C O three. इसका रासायनिक नाम की अगर बात की जाए तो इसका रासायनिक नाम होगा दोस्तों सोडियम कार्बोनेट और इसको सामान्यतः सोडा ऐश के नाम से जाना जाता है। सोडा ऐश इसको हम कहते हैं। इसी प्रकार के कुछ और कंपाउंड है हमारे पास। तो यहाँ पर हम देखेंगे रेड लेड। रेड लेड क्या है कि लेड का एक ऑक्साइड होता है P B three O four. P B three O four को रेड लेड कहा जाता है। अगला कंपाउंड है हमारा जल कांच। जल कांच क्या होता है दोस्तों? एन ए थ्री जल कांच होता है हमारा, one second, N A three N A two S I O three, N A two S I O three sodium silicate को हम जल कांच भी कहते हैं। यहाँ पर थ्री नहीं आ पा रहा है लेकिन यहाँ पर लास्ट में थ्री है। N A two S I O three, N A two S I O three को जल कांच भी कहा जाता है। अब आता है हमारे पास potassium carbonate K two C O three. Potassium carbonate को पर्ल ऐश भी कहा जाता है। पोटेशियम कार्बोनेट को पर्ल ऐश भी कहा जाता है। अब आता है हमारे पास के एच एफ टू होता है दोस्तों, उसे हम फ्रेमी लवण कहते हैं, फ्रेमीज सॉल्ट कहा जाता है इसको, फ्रेमीज सॉल्ट इसको कहा जाता है। के एच एफ टू इसका रासायनिक सूत्र होता है। तो ये टोटल कंपाउंड्स है हमारे, इनके कुछ प्रचलित नाम है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपके हमेशा काम आएंगे अगर आप Chemistry पढ़ते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट किसी इंपॉर्टेंट वीडियो में। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thanks for watching and listening me and good luck for your future दोस्तों। Thank you and bye bye.